ऑलराइट गाइस, तो यार आज की वीडियो में मैं आपको बताने जाऊंगा कि यार कि आप किस तरह से जो कांच की बोतल होती है उसको आप किस तरह से काट सकते हैं, या फिर किसी भी कांच को आप किस तरह से काट सकते हैं, है ना। आज की वीडियो में मैं आपसे इसी बारे में बताने जा रहा हूँ। थंबनेल को देखने के बाद आपको भी यही ख्याल आया होगा कि यार भला कांच की बोतल या फिर कोई भी कांच किस तरह से कट सकता है। मतलब प्लास्टिक की बोतल हो वो तो हम फिर भी सिंपली ब्लेड या फिर कैंची से काट सकते हैं, लेकिन यार कांच की बोतल कैसे कट सकती है, आज की वीडियो में मैं आपसे यही बताने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
इस वीडियो में जो कुछ भी दिखाया गया है पूरी सेफ्टी के साथ किया गया है, तो आप ऐसा कुछ भी घर पे करने की कोशिश बिल्कुल भी मत कीजिएगा।
दोस्तों, इस बोतल को काटने के लिए आपको जो जो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो है एक कुछ कांच की बोतल कुछ इस तरह की जिसको आप काटने लगे हैं। बस आपको ये बात ख्याल में रखनी होगी कि जो बॉटल है वो पूरी तरह से अंदर और बाहर से साफ़ हो, कहीं पे भी उसके कोई दाग ना हो, कहीं से अंदर से या फिर बाहर से गंदी ना हो। अगर ये साफ़ नहीं है तो आप उसे पहले अच्छे से साफ़ कर लें, उसे धो लें, फिर आप अपना एक्सपेरिमेंट कीजिएगा। और कुछ इस तरह के धागे की, ये थोड़ा मोटा वाला धागा है, ये कोई आम धागा नहीं है। ये जो धागा है आप इसी धागे से हम इसको काटने वाले हैं, इसी धागे की मदद से। आपको और चाहिए होगा एक माचिस और थोड़ा सा पेट्रोल जिससे हम आग लगाने वाले हैं। और हाँ, आपको एक पानी की बाल्टी भी चाहिए होगी। कुछ इतना पानी आप इसमें रख सकते हैं, इतनी सी बाल्टी आपको बहुत होगी। और ये पानी, आपको एक और बात ध्यान में रखनी होगी, जो पानी है ये ठंडा होना चाहिए, यानी कि ज़्यादा गर्म भी ना हो, ज़्यादा ठंडा भी ना हो, मतलब ठीक ठीक हो, तभी हमारा जो एक्सपेरिमेंट है वो सक्सेसफुल हो पाएगा। तो इस बॉटल को काटने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, ये जो धागा है इसको आप कुछ इस तरह से जिस जगह पर आप बॉटल को, जिस जगह से आप बॉटल को काटना चाहते हैं वहाँ पर इसको कुछ इस तरह से राउंड राउंड रैप कर दीजिएगा। अगर आप इसको यहाँ से काटना चाहते हैं तो यहाँ पर कर दीजिए, यहाँ से काटना चाहते हैं तो यहाँ पर करना होगा, यहाँ से तो यहाँ पर। फ़िलहाल मैं आपको यहाँ पर काट कर दिखाता हूँ बॉटल। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम जो धागा है उसको कुछ इस तरह से रखेंगे, फिर धागे को हम बॉटल के ऊपर बांध देंगे कुछ इस तरह से। देखिए, एक इसको टाइटली हमें बांधना होगा ताकि हमारा धागा लूज़ ना रह जाए। इसको हम अच्छे से बांधेंगे बिल्कुल टाइटली।
तो ये धागा हमने कसकर बांध दिया हुआ है, टाइटली मैंने इसको बांध दिया। अब हम इसको इस बॉटल के आर आसपास हम इसको लपेटना शुरू कर देंगे। देखिए कुछ इस तरह से, ये ये देखिए कुछ इस तरह से इसको लपेट देंगे, कुछ इस तरह से। बस इतना काफ़ी होगा। आप देख सकते हो मैंने इसको कितना मोटा इसको बांधा है। मतलब आपको आपको भी इतना ही ध्यान रखना होगा कि इतना ही मोटा हो आपका धागा जो बांधोगे, और कुछ इस तरह से आपका दिखना चाहिए बॉटल। अब हम इस धागे को पहले तोड़ देंगे। अब अब हम क्या करेंगे, सिंपली जहाँ जहाँ पर हमने धागा जो है हमने बांधा हुआ है, हमने जिस जगह पर धागा है उस जगह पे हम पूरी अच्छी तरह से पेट्रोल डाल देंगे। बस हमें ये बात ध्यान में रखनी होगी कि सिर्फ वही जगह जहाँ पर धागा है वहाँ पर जो है पेट्रोल हमें डालना होगा, किसी और जगह पर नहीं डालना होगा। इससे आपकी इससे आपका एक्सपेरिमेंट फेल हो सकता है। तो चलिए इसके ऊपर पहले पेट्रोल डाल देते हैं, फिर हम इसको फिर मैं आपको बताता हूँ कि इसको किस तरह से काटना होगा। तो ये रही हमारी वो कांच की बॉटल जिसके ऊपर हमने धागे को बांधा था कुछ इस तरह से। अब हम इसके ऊपर पेट्रोल डालेंगे, फिर हम इसको आग लगाएंगे। देखिए कुछ इस तरह से पेट्रोल हमें इस तरह से डालना होगा। ये रहा पेट्रोल। अब हम इसको क्या करेंगे, बिल्कुल धीरे धीरे, हमें जल्दबाजी में नहीं डालना होगा, बिल्कुल धीरे धीरे हमें इसे आराम से जो है इसके ऊपर डालना होगा कुछ इस तरह से। देखिए कुछ इस तरह से मैंने इसको जो है अच्छी तरह से पेट्रोल के साथ गीला कर दिया हुआ है। हमारा जो धागा है वो अच्छी तरह से पेट्रोल के साथ गीला हो चुका है। अब हम इसको थोड़ा इस तरह से करेंगे ताकि जो कांच के ऊपर जो इस जगह पर पेट्रोल लगा है वो अच्छी तरह से निकल जाए, ताकि इस जगह को आग ना लगे, सिर्फ इतनी जगह पर आग लगे। तो पहले हम इसको अच्छे से कर देते हैं। चलिए थोड़ा और पेट्रोल डाल देते हैं, बस इतना काफ़ी होगा। अब हमें सिंपली क्या करना है, अब हम माचिस लेंगे माचिस लेंगे और इसको जलाएंगे। तो थ्री टू एंड, अरे हवा हवा बहुत है यहाँ पर, कोई बात नहीं, एक बार फिर सेट करते हैं हवा। तो कुछ इस तरह से, जैसे मैंने कहा था, जहाँ पर धागा है हम वहीं पर आग लगाएंगे। देखिए कुछ इस तरह से ये जल गया। ये कुछ इस तरह से जो है हमारी बॉटल जलेगी। ये देखिए। अब हमें एक बात का और ध्यान रखना होगा ये करते हुए कि हमें हमें सिर्फ जो बॉटल है उसको इस तरह से राउंड राउंड घुमाना होगा। देखिए कुछ इस तरह से जल्दी तेज़ तेज़ आपको इसे राउंड राउंड घुमाना है ताकि आग चारों तरफ, मतलब बॉटल के हर एक साइड पर अच्छे से फैल जाए। देखिए कुछ इस तरह से तेज़ तेज़ घुमाना है। और फिर क्या करना होगा हमें, मैं बताता हूँ क्या करना है। अब हमें उसको अच्छे से आपको आग है फैल जानी चाहिए। जब आग बुझ जाए तो उसके बाद क्या करना होगा हमें, पानी की बाल्टी के अंदर हम इसको, ये रही हमारी पानी की बाल्टी, अब हमें इसके अंदर जो है इस बॉटल को डाल देना होगा। देखिए कुछ इस तरह से। तो मैंने पानी की बाल्टी के अंदर हमारी कांच की बोतल डाल दी है। अब हम इसको बाहर निकालते हैं। तो ये देखिए, है ना बिल्कुल कमाल की ट्रिक। आप देख सकते हो कितना परफेक्टली ये कटा है। ये देखिए कितना परफेक्टली, ये देखिए आप। हालांकि यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ब्लैक हुआ है, वो कोई बात नहीं, हम उसको भी पानी में साफ़ कर सकते हैं। देखिए कुछ इस तरह से। तो साफ़ होने के बाद भी हम इसको जो ब्लैक ब्लैक है वो उतार सकते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरह से जो है हमारा कांच की बोतल कट चुकी है। ये देखिए दूसरा पार्ट भी मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा। इसके ऊपर जो धागा लगा हुआ है हम अब उसे उतार भी सकते हैं। पहले मैं धागा उतार देता हूँ। तो ये धागा मैंने उतार दिया। तो जैसा कि आप देख सकते हैं जो हमारी कांच की बोतल थी वो कट चुकी है। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा परफेक्टली बिल्कुल राउंड कटा है। देखिए बिल्कुल हमने इसको राउंड काटा है, कहीं से भी
गल गड़बड़ नहीं हुआ है हमसे। तो परफेक्ट राउंड कटा है। आप ये वाला ये वाला पार्ट भी देख सकते हो कितना परफेक्ट है। हालांकि इसको मैंने गलती से थोड़ा यहाँ से तोड़ दिया, लेकिन कोई बात नहीं। ये वाला पीस बिल्कुल परफेक्ट कटा है, यहाँ से आप देख सकते हो बिल्कुल ही परफेक्ट है, कहीं पे कोई गड़बड़ नहीं की हमारी। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप धागे और पेट्रोल की मदद से इस तरह से कोई भी कांच की बोतल जो है काट सकते हैं, या फिर किसी भी कांच की बोतल या फिर किसी कांच के टुकड़े को आप कैसे काट सकते हैं। तो बस आज की वीडियो में इतने। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ साथ चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को भी Subscribe कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।